आप ये समझेए, जो सोशल मीडिया की चेर परसन है, वो कह रही है, उनके अकाउंट कही लोग डील करते हैं, कॉंग्रेस की जो बाते हैं, इंके अकाउंट कहां से डील होते हैं, ये देश को समझना चाहिए, कॉंग्रेस और इंडी गढ़बंदन किसी अज्याद शक्तियों मेरे फेस्बुक और इंस्टाग्राम अकाउंट का अक्सेस कई लोगों के पास है, उसमें से किसी एक व्यक्ति ने आज एक बेहत घ्रनित और आपत्ति जनक पोस्ट की, मुझे जैसे ही पता चला मैंने सर्व प्रथम उस पोस्ट को डिलिट किया, क्योंकि जो कोई भी लागी ट्विटर पर मेरा नाम का दुरुपियोग करके एक पैरोडी अकाउंट चलाया जा रहा है, सुप्रिया पैरोडी के नाम से वही पर यह अब्जेक्शनबल पोस्ट हो और वही से किसी ने कॉपी पेस्ट करके मेरे फेस्बुक और इंस्टापे डाला, मैं ये पूर बहुँ सुप्रियर श्रिनेत का अकाउंट लगता है, वहां से अनर्गल टिपणियां भ्रहमित बाते कही जाती हैं, मैंने सर्व प्रथम इसको ट्विटर को रिपोर्ट किया और इस अकाउंट को भी मैं बंद कराऊंगी जैसे मैंने बाकियों को बंद कराया है, लेकिन मै मैं यहाँ पर बिल्कुल बोलना चाहती हूं कि मैं किसी भी सूरत में सार्वजनिक जीवन में भद्धी, भोंडी, व्यक्तिकर, टिपणियों के खिलाफ हूं, ना मैंने ऐसा कभी किया हैं और ना मैं कर सकती हूं, विचारधारा की लड़ाई पुर्जोर तरीके से, पूरी मजबूती से लड़ने में, मेरा यकीन है, महिलाओं के खिलाफ मैं आपती जलक शब्दों का प्रयोगी ही नहीं कर सकती हूं, यह एक बात में तो बहुत दम है, उन्होंने कहा कि हमारे अकाउंट जो थे वो, दूसरे कई लोग डील कर रहे थे, पहले उनकी गढ़बंदन क एक नेता हैं, जिनके परशनवाले अकाउंट विदेश से डील हो रहे थे, अब कॉंग्रेस की, आप ये समझेए, जो सोशल मीडिया की चेर परसन है, वो कह रही ही, उनके अकाउंट कई लोग डील करते हैं, बहुत साफ है कि कॉंग्रेस की जो बाते हैं, इनके अकाउंट कहां से डील होते हैं, ये देश को समझना चाहिए, कौन-कौन सी शक्तियां, डिजिगनेटेड, डिजाइन मैसेजेज भेज देती हैं, जो सीधे एज़िटिस कर दिये जाते हैं, ये अपने आप में इस बात को प्रमानित करता है, कि कॉंग्रेस और इंडी गढ़बंदन क किसी अग्याद शक्तियों के हाथ में खेल रहा है,